हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Maths By Abhinav Rajput में। आज ना, आजकल मैं सबसे ज़्यादा जो कमेंट देखता हूं आ, या फिर टेलीग्राम पे भी जो क्वेश्चंस आते हैं ना, वो एक आता है कि CET 2024 में लागू होगा या नहीं, अगर होता है तो उसका क्या syllabus रहेगा, क्या एसएससी की तैयारी हमें उसी के अकॉर्डिंग करनी चाहिए या फिर बैंकिंग की तैयारी या बाकी सारे एग्जाम्स। और एक और जो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आता है ना, वो कि क्या sir Final Year students apply कर पाएंगे या नहीं। इन दोनों का आंसर दूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या Final Year स्टूडेंट वाले बच्चे एग्जाम दे पाएंगे। तो ये सब डिपेंड करेगा कि एसएससी सीजीएल का मेंस का पेपर होता है कब होता है। एक चीज़ ध्यान रखना, अगर आप अपेयरिंग में हो तो आप दे सकते हो, और उसमें भी डिपेंड करेगा कि मेंस कब होता है। मेंस अगर फर्स्ट हाफ में होता है यानी जून से पहले है तो फैब मार्च तक आपकी वो हो जानी चाहिए ग्रेजुएशन, या अप्रैल I guess, ठीक है। और अगर आप सेकेंड हाफ में मेंस होता है तो सितंबर माना जाता है, 1 सितंबर। लेकिन मैं फिलहाल के लिए यही बोलूँगा आपको कि आप ना इन सब चीज़ों से बिल्कुल परे हो जाओ अपने आप को। अगर आपको तैयारी करनी है, आप चाहे फर्स्ट ईयर में हो, सेकेंड ईयर में हो, Final Year में हो, अगर आपने एसएससी देना है तो लग जाओ। आप अपने ग्रेजुएशन का वेट मत करो, आप नोटिफिकेशन का वेट मत करो। नोटिफिकेशन का वेट करने वाले बच्चे ना सिलेक्शन नहीं ले पाते, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है कि अगर आप Final Year में हो और अभी से तैयारी करो तो सिलेक्शन फर्स्ट अटेम्प्ट में मिल ही जाए, ठीक है। बहुतों को दो डेढ़ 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 साल लगते हैं, दो दो साल लगते हैं, तो who knows you are among them, हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस चक्कर में मत पड़ो कि दे सकते हो नहीं दे सकते हो। जब नोटिफिकेशन आएगा तभी। मैं अगर अभी बोल दूं हाँ दे दोगे तो भैया वो गलत हो जाएगा, मैं बोलूंगा नहीं दे पाओगे वो भी गलत हो जाएगा। तो वेट फॉर नोटिफिकेशन, उसमें सब पता रहेगा। और फिर जो मेन क्वेश्चन आ जाता है CET, एक तो भैया ये क्वेश्चन बनना नहीं चाहिए। जब तक कोई चीज़ आता नहीं है ना उसके पीछे मत भागो, मत भागो। CET देखो अगर होता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, नहीं होता है तो भी दिक्कत नहीं है। मैं बहुत सारे वीडियोस के नीचे ना कमेंट्स पढ़ आ, मैं पढ़ रहा होता हूँ, मैं रिप्लाई नहीं देता हूँ कि सर ये सारी स्ट्रेटेजी ख़राब हो जाएगी, ये सारे मैथ्स के क्वेश्चंस बेकार हो जाएंगे, रीजनिंग बेकार ही पढ़ रहे हो, इंग्लिश बेकार पढ़ रहे हो, जीके बेकार पढ़ रहे हो, CET आएगा सब खत्म हो जाएगा। अरे क्या कैसी बातें करते हो यार। देखो CET प्री है, एक तो ध्यान रखना CET प्री है, मेंस नहीं है। मेंस आपको सीजीएल वाला ही देना है, टीयर 2 एसएससी खुद कंडक्ट करवाएगी। सेम एज बैंकिंग में भी प्री आपने निकालना है, मेंस बैंकिंग लेगा। रेलवे में भी यही होगा, प्री आप CET निकालोगे, मेंस आपको रेलवे वाला ही देना है। तो भैया अगर मान लो आ भी जाता है तो क्या फ़र्क पड़ता है, आपने देना है। और बाकी देखो पर्सनली अगर मुझसे पूछोगे तो 2024 में मुझे थोड़ा डाउट है, इतना जल्दी मतलब नहीं होता है कि अचानक से कर दिया, बट अगर आ भी जाता है तो हम या आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। बट अभी मान के चलो कि आने के चांसेस कम है। अगर आ भी जाता है तो syllabus क्या होगा, एक क्वेश्चन आता है कि syllabus क्या होगा। देखो CET का जो प्री होगा ना, इन एनी सर्कमस्टांसेस बैंक के प्री से टफ नहीं होगा, एसएससी के प्री से टफ नहीं होगा, रेलवे से थोड़ा सा आप कह सकते हो, इन तीनों को ना मिक्स करके बनाया जाएगा। आप ना सीटेट का एग्जाम देख लेना या पीईटी के एग्जाम्स देख लेना। पीईटी तो चलो बहुत टफ बना दिया इस बार जीके के क्वेश्चंस के कारण, लेकिन एसएससी बैंकिंग ये जो कह लो कि सीजीएल का जो प्री होता है ना, उसी का लेवल का आएगा। पेपर का लेवल कोई बढ़ने वाला नहीं है, ऐसा नहीं कि बहुत टफ आने वाला है, ईजी आएगा। प्री है तो प्री की तरह ही लिया जाएगा। फिर आता है syllabus क्या है। देखो syllabus आप बैंकिंग की देख लो, आप रेलवे की देख लो, आप एसएससी की देख लो, पीईटी देख लो, सीटेट देख लो, जितने भी एग्जाम देख लो ना, सबका syllabus सेम है, सबका syllabus सेम है। तो भैया जो पढ़ रहे हो उसे पढ़ते रहो, वही काम आने वाला है CET में, कुछ नया नहीं आएगा। एक आध चैप्टर हटा देंगे या ऐड कर देंगे। एसएससी का syllabus इतना वास्ट है कि उसमें क्या ही ऐड करेंगे, अगर ऐड कर भी देते हैं तो भी हम कर लेंगे। अरे एक चैप्टर ऐड करने का मतलब है चार पाँच दिन एक्स्ट्रा पढ़ लेना, दो चैप्टर मतलब दस दिन, अरे पांच चैप्टर कर लिया एक महीना ज़्यादा, बस उससे क्या फ़र्क पड़ता है। तो आपने अभी CET को बिल्कुल बगल में रख देना है, बिल्कुल बगल में रख देना है, उसके लिए बिल्कुल मत सोचना। एसएससी की तैयारी कर रहे हो, एसएससी का एग्जाम दो, की तैयारी करो। अगर आप आ, बैंकिंग कर रहे हो तो आप बैंकिंग का दो, अगर आप सेम रेलवे का कर रहे हो तो आप रेलवे का दो। CET को अपने दिमाग से हटा दो। और बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि मत कर मत कर, CET आएगा बदल देगा, सब खराब कर देगा, उनको इग्नोर करो। CET आए ना आए उनका सिलेक्शन नहीं होने वाला। नेगेटिव जो लोग होते हैं ना, उनका कहीं सिलेक्शन नहीं होता। नेगेटिविटी की ना कहीं कोई जगह नहीं है, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना। तो आपने क्या करना है, लगे रहो, ठीक है। CET आता भी है, और अगर मान लो अगर CGL 2024 में या एसएससी के 2024 में CET आता भी है तो syllabus में कोई खास चेंज नहीं होने वाला है, एग्जाम का पैटर्न सेम रहने वाला है, क्वेश्चंस ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन पढ़ना आपको वही पड़ेगा। तो भाई पढ़ाई को बिल्कुल मत ब्रेक करो इसके लिए कि नेक्स्ट ईयर क्या होगा। तो मैं इसको यहीं रोकता हूं, मैं बहुत बड़ी वीडियो नहीं बनाना चाहता हूं ताकि आप लोगों का टाइम वेस्ट हो, क्योंकि ऐसी वीडियो से आपका टाइम बहुत ज़्यादा, आपको इसमें नॉलेज नहीं मिल रहा होता है, थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है बट नॉलेज बहुत ज़्यादा नहीं मिलता है। तो मैं इसको यहीं पर क्लोज करता हूँ। अगर आप लोग पहली बार इस चैनल पर हो या अगर आप लोगों ने लाइक शेयर या लाइक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर करो। लाइक करते हो या सब्सक्राइब करते हो तो यूट्यूब के एल्गोरिथम में हमें फ़ायदा मिलता है, हमारे चैनल को प्रमोट किया जाता है यूट्यूब के थ्रू। अगर आप ऐसा करते हो तो पर्स आ, मतलब इनडायरेक्टली हमें बहुत बेनिफिट मिलता है। तो thank you so much, मिलता हूँ अगली सेशन में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।